Hello, welcome to dark night tarot. आज मैं जिस टॉपिक पर रीडिंग कर रही हूँ वो है what are they thinking about you. आपके पार्टनर आपको लेकर क्या सोच रहे हैं इस वक्त, ठीक है। और रीडिंग्स लेट हो गई क्योंकि uh, मतलब कि रात में थोड़ा सा प्रॉब्लम हो गया था, इसलिए तो कभी-कभी हो जाता है, ठीक है। देखते हैं आपके पर्सन आपको लेकर क्या सोच रहे हैं। वीडियो को लाइक कर दिया करें और टाइमलेस रीडिंग होती है, जितनी भी आपसे रेजोनेट करती है उतनी रखें, जितनी नहीं करती है आप उसको जाने दें। और लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। सेकंड चैनल मैंने आप लोगों के लिए एक न्यू क्रिएट करा है, आप उसको उसका लिंक आपको मिलेगा कमेंट बॉक्स में, ठीक है। मैं वो पिन कर दूंगी तो वहाँ से आप उसको सब्सक्राइब कर सकते हैं। शॉर्ट रीडिंग का है, वहाँ पर आपको ज़ोडिएक साइन के हिसाब से ही मिलेंगे और भी मल्टीपल टॉपिक हैं जिसको आप वहाँ पर देख सकेंगे, ठीक है। शॉर्ट्स रीडिंग में भी जैसे यहाँ पर अपलोड होते हैं। चलिए देखते हैं, टॉपिक की तरफ आते हैं कि आपके पार्टनर आपको लेकर क्या सोच रहे हैं, आपके पर्सन के माइंड में आपको लेकर इस वक्त क्या चल रहा है। आप लोग के रिलेशनशिप में इस वक्त आ, आ, जो भी आप लोग कांटेक्ट में हैं या नो कांटेक्ट में या सेपरेशन में हैं, आपके पर्सन के माइंड में आपको लेकर क्या है इस वक्त। मैंने वैसे अपनी तरफ से कोशिश की है कि जल्दी रीडिंग मैं आप लोगों को दे दूं, लेकिन ये लेट हो गई है। बस देखते हैं आपके पर्सन के माइंड में आपको लेकर इस वक्त क्या है। राइट now आपके पार्टनर क्या सोच रहे हैं। सेवन ऑफ सोर्ड्स, ये पर्सन इस वक्त आपके साथ कांटेक्ट में नहीं है, ठीक है। और मतलब कि एक कनेक्शन आप लोगों का ब्रेक हुआ हुआ है किसी भी वे में, लेकिन बात नहीं हो पा रही यहाँ पर। ये पर्सन आगे बढ़ रहा है अपनी लाइफ में, थोड़ा सा मतलब कि गोस्टिंग एनर्जी पे है, शायद यही शो कर रहा है कि इसको आपसे कनेक्ट नहीं होना या बातचीत नहीं करनी, या जैसे कि इसका इंटरेस्ट नहीं है, या तो कांटेक्ट होता भी है तो ये पर्सन आपको जैसे कि कम्प्लीटली किसी झूठ बोल रहा है या तो सच नहीं बोल रहा है अपनी लाइफ के बारे में, ठीक है। यहाँ पर है फोर ऑफ वैंड्स की एनर्जी। ये पर्सन आपको स्टेबल पर्सन की तरह देखता है, एक स्टेबल जैसे कि मैरिज मटेरियल, जिसके साथ मैरिज कमिटमेंट आगे बढ़ा जा सकता है, जिसको वो अपनी लाइफ में स्टेबिलिटी की तरफ मूव किया जा सकता है, वो वाले पर्सन की तरह देखता है, ठीक है। यहाँ पर आ, कुछ ना कुछ मैरिज को लेकर इशू है आप लोगों के बीच में, ठीक है। एक थिंकिंग जो चल रही है मैरिज रिलेटेड चल रही है। आपके पार्टनर जो सोच रहे हैं यहाँ पर कमिटमेंट और मैरिज के बारे में, अपनी लाइफ में या तो मैरिज को लेकर बहुत ज़्यादा आपके पार्टनर सोच रहे हैं, आ, मतलब कि कोई पर्सन यहाँ पे या तो डिसाइड करना चाह रहे हैं अपनी मैरिज के लिए, कमिटमेंट के लिए, लेकिन आपके पार्टनर की लाइफ में कोई ना कोई प्रॉब्लम है, कोई ना कोई जैसे कि इन्फ्लुएंस है, यहाँ पर फैमिली का हो सकता है, इर्द गिर्द के लोगों का हो सकता है, लेकिन आपके पार्टनर मेंटली बहुत डिस्टर्ब है, मेंटली एक स्टक नज़र आ रहे हैं, बहुत ज़्यादा मतलब कि कन्फ्लिक्ट है, काफ़ी एक डिस्टर्ब एनर्जी है, पीस नहीं है आपके पर्सन के माइंड में। अगर ये मैरिज को लेकर भी डिसीजन मेकिंग है तो इसमें बहुत ज़्यादा लोगों का इन्वॉल्वमेंट है, खाली आपके पर्सन नहीं है जो ये बात आपके पर्सन डिसाइड कर रहे हैं कि हाँ मैरिज करनी है, कमिटमेंट करनी है। इसको लेकर आपके पर्सन का फैमिली प्रेशर भी हो सकता है, ठीक है, मतलब कि बहुत सी इन्फ्लुएंस है, फ्रेंड भी हो सक सकते हैं और भी लोगों का इन्फ्लुएंस हो सकता है। लेकिन यहाँ पर आपके पार्टनर थोड़ा सा अपनी लाइफ को हाइड कर रहे हैं या तो उनकी लाइफ में जो इश्यूज चल रहे हैं उसको छुपाना चाह रहे हैं इस वक्त अभी, इसलिए ऐसा हो सकता है खुलकर आप मतलब कि खुलकर बात नहीं कर रहे या फेस नहीं कर रहे आपको, आपके यहाँ पर आपके पर्सन थोड़ा सा एक होल्ड बैक करने की एनर्जी पे है। उनकी लाइफ में जो भी इश्यूज़ हैं, जो भी प्रॉब्लम है, उसको डिस्कस नहीं करना चाह रहे, उस पर बात ही नहीं करना चाह रहे कि मतलब कि यहाँ पर कोई भी कोई भी इशू ऐसा हो सकता है कि आ, मतलब कि उनके माइंड में ये है कि उनको अभी आपसे जब अभी आपसे कोई बात नहीं करनी है, अभी आपको कुछ अपनी फैमिली से रिलेटेड बताना नहीं है, जो उनकी लाइफ में इश्यूज़ चल रहे हैं उससे रिलेटेड कुछ डिस्कस नहीं करना है। होल्ड बैक करने वाली एनर्जी है, जैसे कि बहुत कुछ उन्होंने होल्ड करा हुआ है। फाइनेंशियल इश्यूज़ भी हो सकते हैं आपके पार्टनर की लाइफ में, यहाँ पर फाइनेंसेस भी यहाँ पर आपके पर्सन के डिस्टर्ब हो सकते हैं इस वक्त, ठीक है। ये पर्सन इन एंड आउट की एनर्जी में रहता है, जब भी आता है होल्ड बैक करता ही है, मतलब कि बहुत ज़्यादा ओपन अप नहीं होता, अपनी लाइफ को लेकर बहुत ओपन अप नहीं होता, होल्ड बैक कर होल्ड बैक की एनर्जी में ही आता है कि इन एंड आउट की एनर्जी। बहुत बहुत ज़्यादा ये पर्सन इमेच्योर रहा है पास्ट में, फ्लर्टिश एनर्जी में रहा है, जैसे कि इन एंड आउट करना और मल्टीपल डेटिंग करना या बहुत ज़्यादा एक लाइट हार्टेड एनर्जी में रहना, फ्रेंडशिप फ्रेंड जोन बन पे रखना, वो वाली एनर्जी है। ये पर्सन आपको छोड़ कर गया था क्योंकि बहुत ज़्यादा इमेच्योर था, एक इमोशनल अटैचमेंट नहीं था, साइलेंट हो जाता है लॉन्ग टाइम के लिए या डिटैच हो जाता है बहुत ज़्यादा, कि आपको पास्ट में जैसे कि सडन ये डिटैच हुआ था या आपको बिल्कुल कम्प्लीटली इसने एक साइलेंट ट्रीटमेंट कर लिया था, मतलब कोई ना कोई डिस्टेंस मुझे इसकी तरफ से पास्ट में कोई आया था, एक मेजर डिस्टेंस आया था, जैसे कि बहुत लंबे अरसे तक आप लोगों की इससे बात ना होना, जिस पर्सन के बारे में आप सोच रहे हैं। फिर बात हुई है तो फिर कम्प्लीटली कोई डिसीजन मेकिंग, कोई कोई किसी टॉपिक पे बात नहीं हुई। यहाँ पे हाई प्रीस्टेस की एनर्जी है, मतलब कि आप लोगों के बीच एक सेपरेशन, साइलेंट एनर्जी को ये चलती रहती है, एक साइलेंट ट्रीटमेंट लेकर आना, एक साइलेंट एनर्जी में रहना, एक साइलेंट हो जाना बिल्कुल, जैसे कि हाई प्रीस्टेस मतलब यहाँ पर चीज़ें हिडन होना, यहाँ पर इस वक्त आप बहुत ज़्यादा एक मतलब कि आपकी एनर्जी काफ़ी कॉन्फिडेंस वाली लग रही है। आपकी लाइफ में कुछ भी चल रहा हो, चाहे आप इसका कितना ही वेट कर रहे हो, चाहे आप इसका कितना ही सोच रहे हो, लेकिन जो आपका आउटलुक है काफ़ी कॉन्फिडेंस वाला है। आप थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग हो चुके हैं, आप इसको चेज़ नहीं कर रहे, आप अपनी लाइफ में थोड़ा सा बैलेंस एनर्जी में आ चुके हैं। एक आपकी एक मतलब कि एक चार्म नज़र आ रहा है, एक ग्रोथ नज़र आ रही है आपकी लाइफ में। यहाँ पर आप अपनी लव लाइफ को बनाना तो चाहते हैं लेकिन थोड़ा सा कंफ्यूज नज़र आ रहे हैं, ठीक है। कभी इमोशनल हो रहे हैं, कभी एक ड्राई एनर्जी पे आ रहे हैं, मतलब जैसे एक टर्मॉइल है, कभी इमोशनल हो जाते हैं, कभी आप ड्राई एनर्जी पे आ जाते हैं। अब जैसे कि आप एक एक बैलेंस वे में नहीं रहते अपनी लव लाइफ को लेकर। कभी आप बहुत प्रैक्टिकल होकर डिसीजन मेकिंग करना चाह रहे होते हैं, कभी आप काफ़ी इमोशनल होकर डिसीजन मेकिंग करना चाह रहे होते हैं अपनी मैरिज और कमिटमेंट को लेकर, अपनी जैसे मैरिज के बारे में, क्योंकि इस पर्सन ने आपको काफ़ी मेंटली अनस्टेबल करके रखा है। तो आपका क्या माइंड, कभी आप इमोशनल होकर डिसीजन मेकिंग करना चाहते हैं, कभी आप बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल हो गए कि जो जो कुछ हो चुका है उसके बाद आपको लगता है प्रैक्टिकल हो जाना चाहिए, ठीक है। यहाँ पर अब हम इसको क्लैरिफाई करेंगे कि यहाँ पर आपकी लाइफ में ये पर्सन इन सब चीज़ों को लेकर क्या सोच रहे हैं। सेवन ऑफ सोर्ड्स को क्लैरिफाई करते हैं। यहाँ पर सेवन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी क्यों आई है? हम्म मून की एनर्जी है, मतलब कि यहाँ पर हाई एक हिडन हिडन कुछ छुपाना, फेयरफुल होना, अननोन फेयर, मतलब कि आपको नहीं बताना कि लाइफ में क्या चल रहा है, ऑलरेडी बहुत कुछ हो चुका है। अननोन फेयर है कि चीज़ें यहाँ पर ऐसा हो सकता है कोई पास्ट भी इसका हो, वो भी छुपाना, एक मतलब कि आपसे चीज़ें अभी अभी हाइड की जा रही है, एक हिडन एक हिडन एनर्जी है। ये पर्सन अभी आपसे आपको अपनी सेल्फ को लेकर हाइड कर रहा है, अपने आप को लेकर, अपनी लाइफ को लेकर एक एक हाइडिंग एनर्जी पे है, ठीक है। ये आपको क्लियर कट सब कुछ नहीं बता रहा या क्लियर कट आपके साथ कुछ कुछ भी डिस्कस नहीं कर रहा। इल्यूजन्स, अननोन फियर्स, ऐसी एनर्जी है जैसे कि मून की एनर्जी होना, कि क्लियर कट ना रहना, क्रिस्टल क्लियर कोई क्लैरिटी ना देना, ये वो वाली एनर्जी है। इस पर्सन की लाइफ में मैरिज और कमिटमेंट को लेकर कोई डिसीजन मेकिंग चल रही है, ठीक है। इसकी लाइफ में यहाँ पर हो सकता है कोई मदर इशू, कोई मदर मदर फिगर यहाँ पर बहुत इन्फ्लुएंस कर रही है, किसी की मदर हो सकती है यहाँ पे, ठीक है, जो बहुत ज़्यादा जैसे डोमिनेटिंग एनर्जी पे इस पर्सन के ऊपर अपनी मदर का डोमिनेट, ये मेल है या फीमेल, इसकी मदर इसकी लाइफ पे बहुत ज़्यादा डोमिनेट करती हैं, ठीक है। मतलब कि उनका एक फ़ैसला इसकी लाइफ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ये वो वाला पर्सन हो सकता है। लेकिन डिस्टेंस है यहाँ पर, या आप दोनों के बीच एक डिस्टेंस क्रिएट हुआ हुआ है, आप लोग एक डिस्टेंस पे हैं। ये पर्सन आपको दूर से कहीं देख रहा है, शायद आप लोग बहुत टाइम से ही नहीं मिले हैं, बहुत अरसा हो गया आप लोगों ने एक दूसरे को देखा नहीं है, ठीक है। यहाँ पर आ, ये काफ़ी एक स्ट्रॉन्ग एनर्जी में दिख रहा होगा आपको, इतना स्ट्रॉन्ग है नहीं। देखें यहाँ पर king of queen of pentacle, आ, मतलब कि यहाँ पर आया था क्वीन ऑफ वैंड्स और यहाँ पर आया किंग ऑफ वैंड्स। दोनों एक काउंटर पार्ट होते हैं, ठीक है। ये पर्सन आपको आप ही की जैसी एनर्जी में दिख रहा है, लेकिन ये अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा, इसकी लाइफ में एक मैस क्रिएट हुआ हुआ है जिसको ये बेयर कर रहा है, ठीक है, जिसकी लाइफ में चल रहा है इस वक्त बहुत इन्फ्लुएंस है। इसकी लाइफ में कोई भी डिसीजन मेकिंग विदाउट इसकी फैमिली या विदाउट किसी की अप्रूवल नहीं हो सकता, ठीक है। एक इन्फ्लुएंस इस पर्सन के ऊपर, डोमिनेशन है, डोमिनेट करते हैं कोई ना इसके फैमिली मेम्बर्स इसके ऊपर, ठीक है। इसकी लाइफ में ये मतलब कि इसकी फैमिली का एक स्ट्रॉन्ग एक इफ़ेक्ट है। ये एक इतना स्ट्रॉन्ग नज़र तो आ रहा है, लेकिन ये थक चुका है। इसकी लाइफ में कोई ड्रामा चल रहा है, उस ड्रामे से निकलना चाहता है। जो भी इसकी लाइफ में लड़ाई झगड़ा है, जो भी इसकी लाइफ में इश्यूज़ हैं, प्रॉब्लम्स हैं, जो भी इसकी लाइफ में बहुत ज़्यादा लोगों का इन्वॉल्वमेंट है, इसकी लाइफ में बहुत ज़्यादा लोगों का इन्वॉल्वमेंट बहुत है, ठीक है। यहाँ पे four of pentacle and four of pentacle, मतलब कि जो भी चल रहा है उसको छुपाएगा, उसको होल्ड बैक करेगा। ये आपको बहुत ज़्यादा एक एक एंग्री यंग मैन की तरह अपनी लाइफ को दिखाएगा। बहुत ज़्यादा आपके साथ एंगर इशू भी होंगे इसके, टेम शॉर्ट टेम्पर भी होगा, आपको दिखाएगा इसकी लाइफ में कोई इशू नहीं है, लेकिन ये फ्रस्ट्रेशन निकालता है। जो इसकी लाइफ में चीज़ें चल रही होती है ना, उनको एक जो फ्रस्ट्रेशन इसकी ज़िंदगी में चल रही होती है, शॉर्ट टेम्पर, ये जब विदाउट किसी प्रॉब्लम या विदाउट किसी आप लोगों के बीच लड़ाई झगड़े जब ये गुस्सा होता है तो इसकी लाइफ में कुछ ऐसा है जो आपसे डिस्कस नहीं किया जा रहा है इससे, ठीक है। कोल्ड हुआ हुआ है, बहुत कोल्ड एनर्जी में आ चुका है। ये इन एंड आउट एनर्जी भी स्टॉप हो चुकी होगी, थोड़ा सा ब्लंट और कोल्ड हुआ हुआ है, एक ड्राई एनर्जी में आया हुआ है, काफ़ी प्रैक्टिकल हुआ हुआ है, एक प्रैक्टिकल एनर्जी, मतलब कि जैसे कि जो जितनी मेचोरिटी थी ना, जैसे सबका वो टाइम अब बहुत एक स्ट्रांगली इसके ऊपर इफेक्ट कर रहा है, एक स्ट्रॉन्ग वे में ये को मतलब कि इसके उसको समझाया जा रहा है। डिसीजन मेकिंग एक इन एंड आउट कर कर नहीं होती लाइफ में, डिसीजन मेकिंग एक प्रैक्टिकल होके मेच्योर होके होती है, ठीक है। साइलेंट है, किसी एक्शन को लेकर, इस साइलेंट ट्रीटमेंट को लेकर, ब्रेक करने को लेकर बहुत ज़्यादा सोच रहा है, ओवर थिंकिंग कर रहा है, लेकिन कोई एक्शन नहीं ले पा रहा। आपकी तरफ किसी तरीके की मूवमेंट करना चाह रहा है, इस कोल्ड एनर्जी से निकलना चाह रहा है, ये जो अपनी होल्ड बैक करने वाली एनर्जी है ना, उससे बाहर आना चाह रहा है, ठीक है। यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है कि आप काफ़ी एक फ्री, एक प्रोटेक्टिव फील कर रहे हैं, तभी आप इतना ग्रो कर रहे हैं। आप एक आपकी ग्रोथ आपकी लाइफ में आ रही है, ठीक है। आप आपकी लाइफ में मल्टीपल ऑप्शंस हैं, अरेंज मैरिज हो या लव मैरिज हो, आप कर सकते हैं अगर आप चाहें तो, लेकिन आप एक टर्मोइल से गुजर रहे हैं। आपकी लाइफ में कुछ ऐसा है, आप फ्री तो हो चुके हैं इस पर्सन से, आप इस पर्सन की आपको अर्ज फील नहीं हो रही, आप इसको बैगिंग भी नहीं कर रहे, आप इसको चेज़ भी नहीं कर रहे। हाँ चाहते हैं, और जो ऑप्शन है उससे बेहतर है ये पर्सन आपकी लाइफ में आ जाए, लेकिन आप इसको चेजिंग एनर्जी पे नहीं जा रहे अब, ठीक है। आप काफ़ी फ्री और प्रोटेक्टिव फील कर रहे हैं, ठीक है। और आप अपनी लाइफ में काफ़ी कॉन्फिडेंस एनर्जी में, जितनी भी परेशानियाँ होंगी लेकिन आप इसके सामने काफ़ी फ्री फील कर रहे हैं, आप काफ़ी प्रोटेक्टिव फील कर रहे हैं, जैसे कि आपकी लाइफ का एक न्यू बिगिन, न्यू बिगनिंग और एक न्यू फेज स्टार्ट हुआ हो। आपकी लाइफ में मल्टीपल ऑप्शन है, ठीक है। ऐसा हो सकता है काम में, कैरियर में भी हो सकते हैं ये ऑप्शन, और आपकी लाइफ में लव लाइफ को लेकर भी एक मोस्ट इंपॉर्टेंट लव लाइफ को लेकर आपकी ज़िंदगी में ऑप्शंस क्रिएट हो रहे हैं। अरेंज मैरिज हो या लव मैरिज हो, आपके पास ऑप्शंस हैं, ठीक है। ये नज़र नहीं आ रहा कि आपके पास लोग नहीं हैं। अब आप खुद उस उन लोगों को एक्सेप्ट करें ना करें, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। आप उन लोगों को ऑप्शंस में काउंट करें ना करें, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन आपकी लाइफ में लोग आपके साथ कनेक्ट होने के लिए लॉन्ग टर्म के लिए आपको दिख रहे हैं, आपकी लाइफ में आ रहे हैं, आपसे कनेक्ट होना चाहते हैं, ठीक है। अब देखते हैं कि और क्या सोच रहा है ये आपको लेकर, इस पर्सन के माइंड में क्या है, फीलिंग्स को लेकर आपके माइंड में इस पर्सन के intentions, फीलिंग्स आपको लेकर क्या चल रही हैं, स्ट्रॉन्ग थिंकिंग क्या है आपको लेकर इस पर्सन की। हम्म आपके लिए इस वक्त फीलिंग्स और इंटेंशन इस पर्सन के किस तरीके के रहने वाले हैं, उन फीलिंग्स को लेकर इस पर्सन के माइंड में आपको लेकर क्या चलता रहता है। लेकिन पता है क्या, ये जितना भी आपके पार्टनर की लाइफ में ये सब कुछ जो चल रहा है, ये आपके पर्सन फेस करेंगे तो कोई डिसीजन मेकिंग पे आएंगे, ठीक है। अगर आप बहुत टाइम से वेट कर रहे हैं तो इन सब चीज़ों का फेस करना आपके पर्सन का ज़रूरी है। अभी जो टाइम चल रहा है ये एक आपके पर्सन का एक प्रोसेस है, ठीक है, डिसीजन मेकिंग करने का प्रोसेस है। अगर ये पर्सन इस इस प्रोसेस से नहीं गुजरेंगे तो कुछ डिसाइड नहीं कर पाएंगे। ये प्रोसेस ज़रूरी है, जैसे कि रिज़ल्ट के लिए प्रोसेस ज़रूरी होता है। आपके पर्सन शायद बहुत टाइम से इसी तरीके की एनर्जी में रहे हैं, बहुत टाइम से कोल्ड और डिटैच एनर्जी में रहे हैं, चीज़ों को होल्ड बैक करते हुए आ रहे हैं, तो ये प्रोसेस ज़रूरी था आपके पार्टनर की लाइफ में, ठीक है। फैमिली थोड़ी सी आपके पर्सन की किसी टॉक्सिक और डोमिनेटिंग एनर्जी की हो सकती है, ठीक है। यहाँ पे कुछ ना कुछ डोमिनेट कर सकती है फैमिली आपके पार्टनर की लाइफ को। लेकिन एक चेंज फेस में ये पर्सन आपको मिलने वाला है, बहुत एक चेंज एनर्जी में ये पर्सन आपको मिलने वाला है, बहुत डिफरेंट एनर्जी में ये पर्सन आपको मिलने वाला है। जब ये मतलब कि जिसकी जितनी मेच्योरिटी थी या कोल्ड डिटैच एनर्जी थी वो सब एंड हो गई, ठीक है। वो एक चाहे अब ये पर्सन देखें आपका फेटेड कनेक्शन हुआ, अगर ये आपके पर्सन आपकी लाइफ में हुआ तो आपको बहुत एक डिफरेंट पर्सनालिटी की तरह ये पर्सन आपको मिलेगा, ठीक है। लेकिन ये एक फैमिली ओरिएंटेड पर्सन है, ये अपनी फैमिली की रिस्पॉन्सिबिलिटी, ये फैमिली के बारे में सोचना जानता है, ये अपनी फैमिली को नहीं छोड़ सकता, इसकी फैमिली और आप एक साथ हैं, ठीक है। इसके लिए फैमिली की इम्पोर्टेंस बहुत ज़्यादा है अपनी लाइफ में। तो चीज़ों को साथ लेकर चलना चाह रहा है, चीज़ों को बैलेंस कर कर रखना चाह रहा है, ठीक है। और यहाँ पर भी आपने भी बहुत कुछ ये समझा है, यहाँ पर आपको भी एक चीज़िंग और एक डिफ़िकल्ट पार्ट से आप अपनी लाइफ के निकल कर आए हैं, ठीक है। आपको भी समझ में आया है कि ये पर्सन मतलब कि ब्लाइंड ट्रस्ट और और एक इतनी जल्दी किसी के ऊपर ऐसे ट्रस्ट नहीं करना चाहिए। आपके पार्टनर की फीलिंग्स यहाँ पर है ये आ, मतलब कि एक लवर्स की एनर्जी है ये। ये एक प्रोटेक्ट, मतलब कि ये पर्सन इस रिश्ते को जैसे प्रोटेक्टेड देख रहा है, इंटरेस्ट ले रहा है इस रिश्ते में। जो इसकी लाइफ में और ऑप्शन जो उसको दिखाए जा रहे हैं वो इसके लिए जैसे आपको अब आप समझ नहीं पाते हैं ना, ऑप्शंस तो होते हैं इंसान की लाइफ में, लेकिन एक इंसान माइंड में क्लिक कर जाता है। ऐसे ही आप इस पर्सन के माइंड में क्लिक कर गए हैं, ठीक है। यहाँ पे किंग ऑफ पेंटिकल, ये पर्सन आपको एक स्टेबल पर्सन की तरह देख रहा है, आपके लिए स्टेबिलिटी के लिए सोच रहा है, आपके लिए लविंग एनर्जी में है, आपके लिए स्टेबिलिटी। क्वीन ऑफ पेंटिकल, ये दोनों एक काउंटर पार्ट की एनर्जी है, ये दोनों बहुत एक स्टेबल ग्राउंडेड एनर्जी है। आप इस वक्त अपनी स्टेबिलिटी भी एक लॉन्ग, मतलब कि अपनी लाइफ में जिस तरीके से भी अपने आप को स्टेबल ग्राउंडेड कर सकते हैं, काम करें अपने ऊपर, अपने सेल्फ पे वर्क करें, अपनी एंड अपनी लाइफ पे वर्क करें। ये पर्सन मुझे ऐसा लगता है कि या तो आप यहाँ पर कांटेक्ट करने वाले हैं, ठीक है, या तो ये पर्सन आपको कांटेक्ट करेगा, ठीक है। ये पर्सन कांटेक्ट करता है तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। कोई मैसेज, कोई टेक्स्ट, आपकी विश है ये पर्सन आपको कोई मैसेज करे, कोई टेक्स्ट करे। आप होपलेस होते जा रहे हैं इस रिश्ते को लेकर, आपको समझ नहीं आ रहा आपकी लाइफ में बिगनिंग इस पर्सन के साथ होगी या इस वे इस चीज़ में आप दोनों एक दूसरे को मिरर कर रहे हैं। आपके पार्टनर भी थोड़े से कंफ्यूज हैं, आपके साथ बिगनिंग होगी या कहीं और बिगनिंग होगी। ये थोड़ी सी एक कंफ्यूज स्टेट है आप दोनों की लाइफ की, ठीक है। लेकिन आपका ये फेज़ है इस वक्त जैसे कि चेंजिंग का, रिलेशनशिप को, सिचुएशन को एक चेंज करने का टाइम है आपके रिलेशनशिप में, ठीक है। कुछ चीज़ें आपकी ज़िंदगी में बहुत स्ट्रॉन्ग वे में चेंज हो रही हैं, बदल रही हैं। एक इमोशनल लॉस है आपके रिश्ते में, एक होपलेस एक होपलेस एनर्जी है, ठीक है। लेकिन विश है आप दोनों एक दूसरे के साथ कांटेक्ट में आएँ, कनेक्ट हों, कुछ न्यू बिगनिंग आप लोग के बीच, एक न्यू ट्रांसफॉर्मेशन, एक न्यू स्टार्टिंग की तरफ आप लोग ज़रूर जाएं, ठीक है। यहाँ पर एक जैसे कि विश कर रहे हैं आप लोग, स्टेबल देख रहे हैं एक दूसरे को, एक दूसरे के लिए अभी भी, लेकिन यहाँ पर अब डेस्टिनी पे डिपेंड करता है आप लोग को करना क्या है। ख़ास तौर पे इस पर्सन को देखें, इस पर्सन को जैसे अब अब अपनी फैमिली के सामने भी एक ओपन अप होना, जो ये अपनी फैमिली के सामने भी होल्ड बैक करके बैठा हुआ है, कोई लाइफ में कोई इशू है, कोई डोमिनेटिंग एनर्जी है, लेकिन एक लॉन्ग टर्म के लिए इस पर्सन को अपनी लाइफ में अपनी फैमिली को बताना पड़ेगा ये क्या चाह रहा है आपको लेकर, क्या डिसाइड करना चाह रहा है, क्या सोचना चाह रहा है आपको लेकर। इस पर्सन को ये चीज़ कहनी पड़ेगी, जैसे कि आपको कहनी पड़ेगी इसकी लाइफ में कोई इशू चल रहा है, ये होल्ड बैक करने वाला पर्सन है, बहुत अपनी लाइफ में प्रॉब्लम और इश्यूज़ को लेकर ओपन अप नहीं हुए जाता इस इंसान से शायद, ठीक है। एक ओपन अप होना इसके लिए प्रॉब्लमिस्टिक है। इसकी लाइफ में ऑप्शंस हो सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल वे में ही आपको आके चूज़ करे, लेकिन ये आपको आप चूज़ करना चाह रहा है क्योंकि इसको ऐसा लग रहा है ये इसकी लाइफ में जो ऑप्शन है वो आपसे कंपैटिबल नहीं है। आप उन लोगों में बहुत ज़्यादा बेहतर हैं, वो आप इसके माइंड को समझते हैं और इसके इसको सोचना जानते हैं। आपको यहाँ पर इस वक्त क्या करना चाहिए, यहाँ पर आप अपनी लाइफ में स्टेबिलिटी, अपने ऊपर वर्क करें, किसी क्रिएटिव वर्क में काम करें, अपनी ट्रांसफॉर्मेशन पे ध्यान दें, ठीक है। यहाँ पर अपने आप को ट्रांसफॉर्म करें, अपने आप को आप बैलेंस करें। आप अगर डिटैचमेंट पे हैं तो डिटैचमेंट पे ही रहें, ठीक है। मतलब कि इस डिटैचमेंट को आप एक इसको इसको सॉल्व मत करें और मतलब कि चल रहे हैं अपनी लाइफ में, फ्रेंड सर्कल में कनेक्ट हों, अपने आप को हील करें, ठीक है। कुछ न्यू मैनिफेस्ट करें अपनी ज़िंदगी में, आप जो मैनिफेस्ट कर सकते हैं। आपकी लाइफ में एक न्यू बिगनिंग है, एक न्यू स्टार्ट है, कुछ ज़ीरो से आपकी ज़िंदगी में स्टार्ट हो रहा है। इस पर्सन के साथ हो, किसी और के साथ हो, लेकिन स्टार्ट आपकी लाइफ में ज़रूर हो रहा है। आप अपनी लाइफ में कुछ न्यू स्टार्ट कर सकते हैं, एक न्यू एक न्यू जर्नी को आप मैनिफेस्ट कर रहे हैं, एक न्यू जर्नी आपकी लाइफ में आ रही है, ठीक है। लेकिन आप एंजॉय करें अपनी लाइफ में, क्रिएटिव एनर्जी पे रहें और अपनी ज़िंदगी में एक एंजॉय एनर्जी पे रहें, ठीक है। इस रीडिंग को यहीं पर रखते रीडिंग अच्छी लगी तो सब्सक्राइब।